हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Comic Fans पर। चलिए शुरू करते हैं कहाँ गया डोगा का तीसरा और अंतिम भाग। यानी मैं सामान लेने जाऊँ और तुम पीछे से फुट लोगे, मगर इस सामान का आना बहुत ज़रूरी है। इसके आए बिना हमें हरगिज भी ये पता नहीं चल सकता कि डोगा के साथ क्या हुआ होगा। तब फिर एक काम करते हैं, इस सामान को यहाँ हम दोनों लेकर आते हैं। नहीं, आधा सामान तू लाएगा, आधा सामान मैं लाऊंगा, वरना तू मार मार कर चाहे मुझे सुअर बना दे, मैं ये काम नहीं करूँगा। मैं चाहता हूँ कि जब हम साथ काम कर रहे हैं तो हमारे बीच विश्वास बना रहे। काम ख़त्म होने के बाद विश्वास वाली बात हट सकती है, मगर उससे पहले नहीं। इतिहास खुद को दोहराता है। चीता को उम्मीद थी कि पहेलिया डोगा की पहेली को सोल्व कर लेगा, वरना किसी सॉल्यूशन के आसपास तो पहुंचेगा ही, मगर उसके साथ काम करते हुए उसे बेहद सावधान रहने की ज़रूरत थी। उसे काल पहेलिया की बात माननी ही पड़ी। इधर लॉयन जिम से मोनिका वापस लौट गई थी। चौबीस घंटे हो गए बिल्डिंग को ध्वस्त हुए, ना डोगा का कुछ पता चला, ना सूरज वापस लौटा है। अदरक, अगर डोगा सही सलामत होता तो क्या सूरज लौटता ना? क्या इसी से यह बात साबित नहीं हो जाती कि डोगा नहीं नहीं ये बात नहीं साबित हो जाती धनिया कि डोगा मारा गया। मैंने बीस बीस बरस तक कोमा में चले गए लोगों के होश भी लौटते देखे व सुने हैं, डोगा भी लौटेगा। आमीन। काल पहेलिया ने विश्वास के मामले में धोखा नहीं दिया। हमने जिस जिस सामान की लिस्ट बनाई थी वो सारा सामान कुछ तू ले आया चीता और कुछ मैं ले आया। चीता, जब वो बिल्डिंग गिरी उस वक्त किलोटा और डोगा दसवीं मंजिल पर थे। ये बात किलोटा बता चुका है। मैंने उस बिल्डिंग के इंटीरियर डेकोरेटर से पता किया है कि दसवें फ्लोर पर ऑफिस की साज सज्जा किस प्रकार की गई थी। मैंने सारा सामान ठीक वैसे ही सेट कर दिया है। फ़र्क सिर्फ इतना है कि ये खंडर दस मंजिल ऊंचा नहीं है, हम सिर्फ एक मंजिल ऊंचाई पर खड़े हैं और सारा सामान एक कबाड़ी से ख़रीदा है। कुछ तूने, कुछ मैंने। मैंने ख़रीदा तो वो सारा यहाँ रखा दिख रहा है। तूने क्या ख़रीदा काल पहेलिया? अभी बताऊंगा, पहले ध्यान से देख और सुन। अपनी ओर से मैंने यहाँ पर बिल्कुल वही माहौल बना दिया है जो उस वक्त वहाँ रहा होगा। अब समझ कि तू डोगा है। ले कुत्ते का मास्क लगा, ये गन पकड़, मेरा मतलब इस झाड़ू को ही फ़िलहाल गन समझ ले। अब समझ कि मैं किलोटा हूँ, मैं जेल से भागकर यहाँ पहुँचा हूँ। इस खुशी में यहाँ पर पार्टी हो रही है। ये जो पुतले खड़े किए हैं ये पार्टी का मज़ा ले रहे मेरे ही आदमी है। अचानक वहाँ डोगा की एंट्री होती है। ओफो, तू डोगा है चीते, किलोटा की पार्टी में एंट्री मार। मारता हूँ। धाएँ धाएँ चूम चूम चूम। डोगा ठीक ऐसे ही गोले चलाता हुआ वहाँ पहुँचता है। मेरा मतलब डोगा की चलाई गोली से कुछ बदमाश मारे जाते हैं, कुछ भाग जाते हैं। मुझे यानी किलोटा को पहले से ही पता है कि डोगा यहाँ ज़रूर आएगा, इसलिए मैंने पूरी बिल्डिंग में बारूद बिछा दिया है। डोगा मेरी तरफ मुड़े तब तक मैं खिड़की तक पहुँच जाता हूँ। मैंने अपना रिमोट भी हाथ में ले लिया है, जिसका कनेक्शन उन सारे बमों से है। लो, मैंने रिमोट का बटन दबा दिया और खिड़की से बाहर कूद गया। डोगे मतलब चीते, तेरे पास बचने के लिए अब उतना ही वक्त है जितना डोगे के पास था।
अब अगर तू नहीं बचा तो सचमुच मारा जाएगा, क्योंकि मैंने इस पूरी बिल्डिंग में बारूद सचमुच बिछा रखा है। तू पूछ रहा था ना कि मैं क्या लाया हूँ, तो मैं बारूद लाया था। एक जोरदार धमाके के साथ पूरा खंडर ध्वस्त हो गया। बड़ाम! किलोटा ने जोरदार ढंग से काल पहेलिया का स्वागत किया। Welcome काल पहेलिया। देखा, मैंने तेरे दूसरे दुश्मन चीता को उसी तरीके से ख़त्म करके तुझे यह पक्का सबूत दे दिया कि मैं और तू मिलकर काम करने लायक है। हाँ, जब तेरे आदमी लाल बत्ती पर पुलिस वालों पर गोलियाँ चलाकर मुझे ले भागे थे और तूने मेरे साथ अपना गैंग बनाने की पेशकश रखी थी, तो मैंने ही तुझे ये चैलेंज दिया था कि अगर तू चीता को मार देगा तो मैं तेरे साथ अपना गैंग बना लूँगा। और तूने काबिल तारीफ़ काम किया है काल पहेलिया। हाथ मिला, आज से मैं और तू मिलकर काम करेंगे। मैं चीते को बार बार कहता रहा कि इतिहास अपने आप को दोहराता है, मगर वो बेवकूफ़ समझा ही नहीं और जान से हाथ धो बैठा। लेकिन मेरा काम अभी ख़त्म नहीं हुआ। मेरे दो दुश्मन अदरक और सूरज अभी बचे हुए हैं। जब तक मैं इन दोनों को भी नरक का रास्ता नहीं दिखा दूंगा, तब तक मुझे चैन नहीं मिलेगा पहेलिया। तू फिक्र ना कर किलोटा, तूने डोगा की ऐसी तैसी फेर कर वो काम किया है कि मैं भी तेरा कायल हो गया। वरना सोच कि मैं तुझे पुलिस के शिकंजे से क्यों निकालता और तेरे साथ अपना गैंग बनाने की पेशकश क्यों रखता। इन दोनों के साथ हम दोनों पूरे लॉयन जिम की नींव हिला देंगे, लेकिन डोगा की सरगर्मी शांत होने दे। फिर अब तक तो चीता की चिता भी जलाने की तैयारी शुरू हो गई होगी। चित्ते थी खोती उत्ते ही आग खतलोती। हा हा हा। ये तूने क्या बोला? इस पंजाबी का कहावत का मतलब है ये है किलोटा कि गधी गधी जहाँ की थी वहीं वापस आ गई। हा हा हा। मगर तूने यह कहावत यहाँ क्यों बोली? आ, इसका मतलब ये है किलोटा कि चीता मुझे मलबे के पास से ही लेकर आया था और मैंने ही उसे मलबे के ढेर में दफन कर दिया। गधा कहीं का, कुछ समझा ही नहीं। हा हा हा। ओ, मैं भी इस कहावत को याद रखूँगा। वाह, जित्ते दी खोती उत्ते ही आग खलोती। हा हा हा। लेकिन काल पहेलिया की आंखों में चमकते उस कहावत के रहस्य के जुगनू किलोटा पता नहीं देख पाया या नहीं। क्या हुआ किलोटा, तू चौंक क्यों पड़ा? वहाँ कैंप में इतना सख्त पहरा क्यों लगा रखा है? ओह, वहाँ मेरा बाप है, बीमार है। वहाँ मेरे अलावा किसी को झांकने की भी इजाज़त नहीं है। अगर कोई झांक ले तो ये गार्ड्स उसे फ़ौरन गोली मार देंगे। ठीक हो जाएगा तो तुझे भी मिलवाऊंगा। फिलहाल तू उधर से ध्यान हटा और काजू खा। खंडर में विस्फोट की सूचना इंस्पेक्टर सूर्य की पड़ोसियों को से मिली। समझ में नहीं आ रहा कि खंडर में विस्फोट से किसी को क्या फ़ायदा होने वाला है और यहाँ फर्नीचर व दूसरा सामान कौन लाया था। मलबे में धसी अलमारी खुलने की आवाज़ ने इंस्पेक्टर सूर्य की निगाहें वहीं ठिठका दी। उस लोहे की अलमारी में कोई बंद है और जो बंद था उसकी सूरत देखते ही इंस्पेक्टर सूर्य भौचक्का खड़ा रह गया। चीता, तुम यहाँ? ये सब क्या चक्कर?
ये सब चक्कर क्या है? मैं बताता हूँ। चीता ने कुछ भी न छिपाया। ये काल पहेलिया ने डोगा की तलाश की, पहेली को हल करने में तुम्हारी मदद की है या तुम्हारी जान लेने की चेष्टा की है? हम तो पहेली ही हल कर रहे थे। तो क्या पहेली हल हो गई? नहीं। चीता की बेसब्री तो कुछ और ही बयान कर रही थी। हाँ, शायद पहेली हल हो गई। काल पहेलिया ने नायाब तरीके से डोगा की पहेली को हल करने की चेष्टा की है। अब अगर इसमें मेरी जान का खतरा था तो इसमें काल पहेलिया की क्या गलती है? क्योंकि मैंने ही तो उसकी कनपटी पर बंदूक रखी थी पहेली हल करवाने के लिए। लेकिन मैं नहीं चाहता था कि सूर्य से मेरे साथ ही वापस उस जगह पर पहुँचे जहाँ डोगा वाली बिल्डिंग ध्वस्त हुई है, क्योंकि जिस तरीके से पहेली हल हुई है तो डोगा मुझे अभी भी वहीं मिल सकता है। चीता टैक्स से टैक्सी से उतरकर लगभग भागता हुआ घटनास्थल पर पहुँचा। मलबा तो हटाकर देख लिया गया, डोगा नहीं मिला। पुलिस वाले कह रहे हैं कि डोगा के चीथड़े उड़ गए हैं। भीड़ के बीच में से रास्ता बनाकर आगे बढ़ता चीता के कानों में लोगों का शोर पड़ रहा था, मगर चीता उन बातों से विचलित नहीं हुआ था। ये वही सामान है जो ध्वस्त बिल्डिंग में से निकला है। मेरा ऑफिस भी इसी बिल्डिंग में था। मैं अपने ज़रूरी सामान की ढूंढ करना चाहता हूँ। चीता एक एक सामान को अच्छी तरह से देखता हुआ जब उस अलमारी के निकट पहुँचा तो उसका दिल जोरों से धड़क उठा। उसका हाथ अलमारी के हैंडल पर कस गया। फिर एक झटके के साथ उसने हैंडल नीचे किया और अलमारी को धीरे से खोलकर उसमें झांका। क्या हुआ चीता? क्या डोगा मिला? आ, क्या मतलब? तुम्हें यही उम्मीद थी ना कि जिस तरह तुम विस्फोट के बाद ध्वस्त होती बिल्डिंग से जान बचाने के लिए लोहे की अलमारी में घुस गए, ठीक उसी प्रकार डोगा भी घुसा होगा, क्योंकि उसके पास भी इसके अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं बचा होगा। तो क्या हुआ? डोगा अलमारी में मिला या नहीं? हटो, मुझे देखने दो। अरे ये तो खाली है। डोगा शायद दूसरी अलमारी में हो। उफ, इसका दरवाज़ा तो खुल ही नहीं रहा। अगर डोगा उस अलमारी में हुआ तो? उस एक्सपेरिमेंट में मैंने वाकई ये निष्कर्ष निकाला था, क्योंकि डोगा के पास भी शायद उन परिस्थितियों में बचने के लिए यही एक रास्ता था जिसमें उसके बचने के कम से कम दस प्रतिशत चांस तो थे ही, क्योंकि पूरी इमारत ध्वस्त होने वाली थी। मगर वह तो क्या, बाकी अलमारियाँ भी खाली निकली। लोगों में यह विश्वास अब जड़ पकड़ चुका था कि डोगा मारा गया है। न डोगा जिंदा मिला, न मुर्दा, न अवशेष मिले। पुलिस कह रही है डोगा के चिथड़े उड़ गए। दो रातों से मुंबई की सड़कों पर बदमाशों के टूटे फूटे शरीर या गोलियों से छलनी हुई लाशें भी नहीं मिली। ये भी इस बात का सबूत है कि डोगा वाकई मर गया। अब यहाँ इंतजार करने को कुछ नहीं बचा। ये क्या कह रहे हो चाचा? अपने मसीहा के खून के छींटे इन पत्थरों पर तो पड़े होंगे। ये तो मेरे लिए अनमोल धरोहर है। इस पत्थर को मैं डोगा की याद के रूप में अपने घर में रखूँगा। यादगारें तो हमें भी ले जानी चाहिए। डोगा के प्रति प्रेम का ऐसा जुनून पैदा हुआ कि लोग मलबे के ईंट पत्थरों पर ही टूट पड़े। जब तक सूरज चाँद रहेगा, डोगा तेरा नाम रहेगा। भीड़ में ऐसे जुनूनी भी थे जिन्हें डोगा की मौत अभी तक एक सपना लग रही थी। तुम सब पागल हो गए हो क्या? डोगा लौटेगा। फेंक दो ये पत्थर। डोगा का स्मारक मत बनाओ। वो तो अपराधियों का सहारक है, वो लौटेगा। आज तीसरी रात थी, न डोगा लौटा न सूरज। तुम्हारा दिल क्या कहता है अदरक? आखिर कब तक हम इस प्रश्न की भूल भुलैया में भटकते रहेंगे कि डोगा अब वापस लौटेगा या नहीं?
सूरज हमारा बच्चा था। क्या इस प्रश्न की भूल भुलैया में पड़े हम उसके अंतिम संस्कार की रस्में भी अदा नहीं करेंगे? हाँ अदरक, उसे लौटना होता तो वो लौट चुका होता या कोई खबर भेजता। तीन रातों से अन्न का एक दाना तक नहीं खाया तुमने। अदरक चाचा, ऐसे कैसे चलेगा? इंतजार के लिए सांस तो चाहिए और सांस के लिए अन्न जल। तीन रातों से घर से गायब चीता अब घर लौटने पर मजबूर हो गया था, जहां उसका सामना मोनिका से हुआ था। मोनिका, तुम्हें सूरज की ज़िंदगी का भरोसा है तो यह भरोसा टूट क्यों रहा है? भरोसे उम्मीदों के सारे जिंदा रह सकते हैं, रहते हैं, मगर शरीर खाने के बिना जिंदा नहीं रह सकता। चीता ने ज़बरदस्ती मोनिका को एक फुल्का खिलाया। भरोसा रखो, सूरज आएगा। कहने को तो चीता ने कह दिया, मगर कहाँ से आएगा सूरज? इधर अंधेरा घिरते ही उचक्कों की नज़र शिकार की तलाश में दौड़ पड़ी थी। शिकार देखो और लूट लो, अब डर काहे का, डोगा तो मर गया। जिनको डर था उन्हें जल्दी थी। रात में घूमना अब सुरक्षित नहीं रहा। जल्दी घर पहुंच जाओ, किसी बदमाश से सामना हो गया तो बचाने डोगा भी नहीं आएगा। इस शहर की शांति को अब ग्रहण लग गया। किलोटा की बातें खिली हुई थी। मुंबई में इंसाफ की मीनार ध्वस्त। Doga is dead, is Doga a live और ए डेड? मारा गया डोगा, डोगा ध्वस्त। तीन रातों से डोगा की कोई गतिविधि नहीं। डोगा की मौत के समाचारों से भरे समाचार समाचार पत्रों के ढेर मेरे सामने लगा लगाकर तूने मुझे और भी खुश कर दिया काल पहेलिया। ये तो कुछ भी नहीं है किलोटा, जरा बाहर निकल कर देखो। मुंबई में मातम छाया है। डोगा के चाहतों के चेहरे दुख व शोक से सफ़ेद पड़े हुए हैं। स्मारक बनाए जा रहे हैं। हा हा हा। टनाक। रोजाना रात को डोगा की एक्टिविटी की जो निशानियां डोगा सड़क पर बेहोश या मरे पड़े गुंडे मवालियों के रूप में छोड़ जाता था, वे वो सब खामोश हो चुकी है। और चीता का क्या हुआ? मैं तो देखने भी नहीं गया, क्योंकि जो हाल डोगा का हुआ वही तो उसका भी हुआ होगा। लेकिन पहेलिया, फिर भी मैं डोगा की मौत की पुष्टि चाहता हूँ कि हमारे आदमी आज रात बल्कि अभी कुछ ऐसा हंगामा करे जिससे मुंबई वासियों को पक्का पता लग जाए कि अब मुंबई का बाप डोगा किसी की मदद करने को नहीं आने वाला है। विचार तो नेक है, ठीक है, मैं व्यवस्था करवा देता हूँ। मैं चाहता हूँ कि धावा लोयन जिम पर बोला जाए और अदरक चाचा को उठवाकर यहाँ लाया जाए। किलोटा के शूटर सलीम भोचक्का को ये जिम्मेदारी सौंपी गई। सलीम भोचक्का आ गया। तुम में से जिसको अपनी जान प्यारी ना हो, सिर्फ वो यहाँ रुके। खनाक तड़ ढाक। सलीम भोचक्का नजर आया। ओह, हम तो सिर्फ अदरक को लेने आए थे, यहाँ तो चारों भाई एक साथ मिल गए। कोई भी हिला तो उसे वहीं ढेर कर दूंगा। सलीम भोचक्का, चारों को ही ले चलो किलोटा के पास। छनाक धाएं, ऐसे कैसे ले जाओगे? डोगा ले जाने देगा तब ना। डोगा धाएं धाएं धाएं, डोगा ये तो मर गया था। आ उफ डोगा। अदरक चाचा तुरंत भाप गए थे। मोहर सिंह, ये मोहर सिंह है जो हमें मुसीबत में देखकर डोगा बनकर आ गया है। भावुकता इंसान को कमज़ोर कर देती है। डोगा की नामौजूदगी के कारण कहीं ना कहीं मोहन मोहर सिंह पर भी ये कमजोरी हावी थी। सारा शहर कह रहा है कि डोगा मर गया, फिर तू डोगा कहाँ से आ गया बहरूपिये?
और अगर तू डोगा भी है तो भी तूने सलीम भोचक्के के सामने आकर गलती कर दी। आ धाएँ। क्यों? चीख के साथ ही निकल गई सारी हेकड़ी। तू डोगा बनकर आ तो गया, मगर तुझे ये नहीं पता कि डोगा कभी चीखता नहीं। मारो इसे, खाल खींच लो। थड़ थड़। अदरक इस लड़ाई के बीच में आना चाहता था, मगर हल्दी ने उसे रोक दिया। तुम चारों अब कोई हरकत ना करना, वरना तुम्हारा अंजाम भी इस नकली डोगा की तरह होगा। चलो। चारों चाचा डोगा के हत्यारे किलोटा तक पहुँचने तक चुप ही रहना चाहते थे। काल पहेलिया अति विशिष्ट सुरक्षा से तैनात उस तंबू से बाहर निकला। अरे किलोटा, तू यहाँ क्यों आ गया? मैं यह पता करने आया था कि सलीम भोचक्का अभी तक लौटा क्यों नहीं। अच्छा हुआ जो तूने इस तंबू में झांकने की कोशिश नहीं की, वरना अनर्थ हो जाता। तेरे बापू को किसी के झाँक कर देखने से ऐसी भी क्या एलर्जी है? मेरे बापू का चेहरा आग में जल गया है, इसलिए वो अपनी मनहूस सूरत किसी को नहीं दिखाना चाहता। तुम इस बात को छोड़ो और इधर का नज़ारा देखो। अरे ये तो चारों भाइयों को ही ले आया और इसके साथ तो डोगा भी है। डोगा वो कहाँ से आ गया? हाँ है तो सही डोगा भी। नकली डोगा, नकली होगा, किसी पर फितूर चढ़ गया होगा डोगा की पदवी संभालने का। ये असली डोगा होता तो सलीम भोचक्का के हाथ ना आता और सलीम भोचक्का अपने आदमियों के साथ अपने पाँव पर चलकर भी ना आता। किलोटा आज गुरुओं का ही दुश्मन हो गया हरामखोर। मुझे जेल पहुंचाकर दुश्मनी की शुरुआत तुमने ही की थी अदरक चाचा। न जाने कितने बरस मैंने जेल के नरक में गुजारे। आज मौका मिला है बाहर आने का भी और अपने सारे दुश्मनों को एक एक करके ख़त्म करने का भी। मेरा नंबर एक दुश्मन डोगा तो मेरे हाथों बुरी मौत मारा गया। अब बारी तुम्हारी है। तुम सबको मैं तड़पा तड़पा कर मारूँगा अदरक। लेकिन सबसे पहले मैं मारूँगा इस नकली डोगा को, ताकि फिर कोई डोगा बनने की कोशिश ना करे। इसे होश में लाओ। इसकी लाश सड़क पर फेंकेंगे तो उससे दोहरा लाभ होगा। लोगों को यकीन आ जाएगा कि डोगा मर गया है। तभी उस बंजारे ने आकर काल पहेलिया के कानों में न जाने क्या फुसफुसाया कि खुसुर फुसुर, ओह मर गए। किलोटा तू अपने दुश्मनों को मार, मेरा बाप होश में आ गया है। अगर मैं उसे सामने ना दिखा तो वो मेरा खून ही पी जाएगा। तू यहाँ की फिक्र मत कर पहेलिया, यहाँ तो बाजी मेरे हाथ में है। नकली डोगा सबसे पहले तू मरेगा। गोलियाँ तो चली मगर किलोटा की गन से नहीं। च्यूम टाक उफ। नकली को मारा तो अ, क्या मारा किलोटा, असली को मार तो जानू। तो कौन? उस शख्स को देखकर चारों चचाओं की तो जैसे आंखें ही फैल गई थी, लेकिन उनके लिए अपने जज्बातों को काबू में रखना जरूरी था। ओह डोगा तो तू डोगा, तूने तो मुझे बिल्डिंग में ध्वस्त करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी किलोटा, लेकिन ज़िंदगी या मौत तेरे इशारों की गुलाम नहीं रही। तूने तो रिमोट का बटन दबा दिया था, मगर उसने नहीं दबाया था जिसे कुदरत कहते हैं। हूँ, ये सच है कि उस वक्त मैं बिल्डिंग से निकलने की स्थिति में नहीं था, क्योंकि पूरी बिल्डिंग ही ध्वस्त होने को थी। मेरा बच्चा, या अल्लाह, तूने मेरी उम्मीदें नहीं टूटने दी।
उस वक्त मुझे बचाव का सिर्फ वही एक रास्ता सूझा कि मैं लोहे की उस अलमारी में समा जाऊं। ओफ, मुझे नहीं पता था कि उस ब्लास्ट में मैं बचूंगा या मारा जाऊंगा, मगर उस वक्त मुझे अपने चारों ओर मौत ही मौत नज़र आ रही थी, मगर किस्मत से मैं बच गया। नहीं डोगे, तू खुद नहीं बचा, मैंने तुझे बचाया। काल पहेलिया तूने? हाँ किलोटा बेटे, खेमे में जो बीमार था मेरा वो बाप यही था। मुझे डोगा तक पहुंचाने में मदद की चीता ने। अगर वो मुझे डोगा की तलाश करने को न कहता तो शायद मेरे दिल में वो सारा नाटक फिर से करने का विचार भी ना आता। नाटक करने के बाद ही मुझे आइडिया लगा कि डोगा किस अलमारी में हो सकता है। मैं चीता से पहले ही घटनास्थल पर जा पहुंचा और लोगों की आंखों में धूल झोंक कर बेहोश डोगा को रात के अंधेरे में छिपता छिपाता यहाँ ले आया। डोगा मेरा भी नंबर एक दुश्मन है। मैंने सौगंध खाई है कि डोगा मरेगा तो सिर्फ मेरे हाथों से, मैं उसे किसी और के हाथों कैसे मरने देता। डॉक्टर, ये डोगा है, अगर इसे कुछ हो गया तो मैं तेरे इतने टुकड़े करूंगा कि तेरे घरवाले उन्हें गिन भी नहीं पाएंगे। इसके सिर पर चोट लगने से ये बेहोश हो गया है। डॉक्टर ने मुझे बताया कि धमाके में बारूद या आग की गर्मी से इसके चेहरे का मास्क इसकी त्वचा से जुड़ गया है। मैं इसको अलग करने की कोशिश करूंगा। हाँ, लेकिन ध्यान रहे, डोगा को कोई नुकसान नहीं होना चाहिए, वरना मैं तेरा सिर धड़ से अलग कर दूंगा। डोगा का असली चेहरा तो मैं भी देखना चाहता था, लेकिन उसके साथ ही मैं चाहता था कि डोगा को होश आए तो किलोटा उसे वहीं पर तोहफे के रूप में मिले। इसलिए किलोटा को मैंने पुलिस के शिकंजे से निकाला और यहाँ ले आया। हम लोग बंजारा टोली में बंजारा वेश में रहते हैं किलोटा, इस वक्त तू सिर्फ वहीं पर पहुंचकर बच सकता है। डोगा, मैं तेरी सूरत नहीं देख पाया, इस बात का मुझे सख्त अफसोस रहेगा, लेकिन मरेगा तू मेरे ही हाथों से। तुझे अपनी पहेलियों से ही नचा नचा कर मारूंगा। किलोटा, जित्थे दी खोती उत्थे ही आ खलोती का अर्थ समझ जाता तो आज तेरी यह हालत ना होती। उस पहेली का अर्थ ये था कि तू पहले भी डोगा के निशाने पर था, फिर निशाने पर आने वाला है, और देख ले आ गया। पहेली में खोती शब्द का प्रयोग मैंने तेरे लिए किया था। डोगे, अब देर ना कर, ख़त्म कर दे इसे। तड़ाक। किलोटा, पिछली बार तुझे जेल भेजा था, इस बार नरक भेजूंगा। काल पहेलिया, मुझसे दुश्मनी में मोल लेकर तूने अच्छा नहीं किया। हूँ। अच्छा डोगे, मेरा हेलीकॉप्टर आ गया, मैं तो चलता हूँ। डोगा, तुझे नरक भेजने का प्लान तो मैंने बनाया था, नरक तुझे मैं ही भेजूंगा। बलाम बलाम, मगर वक्त आने पर। गोलियों से बचने की ब्लैक पेपर आर्ट उसने मुझसे ही सीखी है डोगा। काल पहेलिया जो हेलीकॉप्टर में बैठ चुका था, उसे किलोटा की किक ने बाहर का रास्ता दिखा दिया। गड़ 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 धाड़ उफ। किलोटा हेलीकॉप्टर में बैठ तो गया, मगर उसे अदरक चाचा, धनिया, काली, हल्दी और मेहर सिंह ने उड़ने नहीं दिया। फट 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 फट। डोगा, जल्दी करो, ख़त्म कर दो इसे। इसे उड़ने का शौक़ है, इसका शौक़ मैं ज़रूर पूरा करूँगा। डोगा ने किलोटा को उड़ाया तो पूरी मुंबई ने यह तमाशा देखा। मुंबई की सड़क लोगों से भर गई। मोहल्ले के छतों पर पांव रखने की जगह न बची। डोगा, हमारा डोगा वो वापस आ गया। डोगा जिंदा है। यह काम डोगा के सिवाय कोई दूसरा नहीं कर सकता। वो जो नीचे लटक रहा है वो किलोटा है। डोगा ने अस्पताल के सामने पहुंचकर किलोटा की रस्सी काट दी।
अदरक चाचा का फ़ोन मोनिका को मिला। मोनिका, सूरज लौट आया। क्या? क्या सच? सूरज को देखकर चाचाओं में खुशी की लहर दौड़ गई। सूरज, मेरे बच्चे, इन पट्टियों पर न जाना चाचा। मास्क चेहरे पर चिपक गया था। ये मुझ पर कुदरत की रहम हुई, वरना आज डोगा पहेलिया के हाथों पहचाना गया होता। कुदरत ने कदम कदम पर तेरी मदद की है। मोहर सिंह भी सूरज से भाव विह्वल होकर लिपट गया। चीता सही कहता था कि डोगा को मौत नहीं आ सकती। ऐसा अवसर आया तो मौत हड़ताल पर चली जाती है। मगर तुझे डोगा बनने की क्या ज़रूरत थी? तुझे कुछ हो जाता तो? अब रोता ही रहेगा या कुछ खिलाएगा भी? तीन दिन से भूखा हूँ। तुझे खाना अभी नहीं मिलेगा सूरज। उसकी भी फिक्र कर जो तेरे इंतज़ार में भूखी बैठी है। ओह मोनिका। एक बार फिर मोनिका के विश्वास की जीत हुई थी। डोगा भी लौट आया था और सूरज भी। समाप्त। चलिए दोस्तों, इस कॉमिक्स में इतना ही। आपको ये कॉमिक्स कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और आप इस चैनल पर कौन सी कॉमिक्स देखना चाहते हैं आप वो भी ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं फिर किसी अगली कॉमिक्स में, तब तक के लिए धन्यवाद। बारिश आ रही है अभी?